तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं healthy और tasty palak paneer ke kofte. ये हमने 200 ग्राम पालक लिया है, इसको अच्छे से साफ करके बढ़िया से 2-3 पानी अच्छे से धो लिया है। और अब हम इसको कटिंग करेंगे। तो इसको हम चाकू से बारीक बारीक काट लेंगे सारा। तो ये देखिए हमने पालक सारा काट के तैयार कर लिया। और ये हमारे 200 ग्राम पनीर भी है, इसको हमने कद्दूकस कर लिया है। तो इस पालक में हम पनीर को डाल देंगे। और अब हम इसमें थोड़ा सा प्याज डालेंगे, ये आधा प्याज है बारीक कटा हुआ डाल देंगे। और 1 चम्मच हम डालेंगे Adrak-Lahsun ka Paste. आपके पास Adrak-Lahsun ka Paste नहीं है तो कूट के भी डाल सकते हैं अदरक लहसुन। अब हम 2 से 3 हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटा हुआ, 1 चम्मच Dhaniya Powder, Aadha chammach Jeera Powder और 1/4 चम्मच डालेंगे काली मिर्च और Aadha chammach हम इसमें हल्दी डाल देंगे और Aadha chammach Ajwain डालेंगे। इसको हम क्रश करके डाल देंगे। और इसमें Aadha chammach जीरा डालेंगे और इसमें हम 1 चम्मच के करीब कसूरी मेथी डाल देंगे। ऐसे मसल के डाल देंगे हाथों से ही, इसे टेस्ट बहुत अच्छा आता है डाले इसमें अगर हो तो कसूरी मेथी। और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। और इसमें हम 1 कप हमने बेसन लिया है, इसको भी डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। पहले हम इतना मिला लेंगे, अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी तो बेसन डालेंगे और नहीं ज़रूरत पड़ेगी तो नहीं डालेंगे। तो पहले हम अच्छे से इसको मिला लेंगे। और ये देखिए हमारा मिल चुका है, डो हमारा तैयार हो गया है। हमें ज़रूरत नहीं है इसमें बेसन डालने की, क्योंकि हमारा ये डो परफेक्ट है। बाई चांस अगर आपका डो गीला है तो थोड़ा सा आप बेसन मिला सकते हैं। तो अब हम हाथों में तेल लगाएंगे थोड़ा और इसके कोफ्ते बनाते जाएंगे। ऐसे दोनों हाथों से ऐसे गोल गोल करेंगे और कोफ्ते बना लेंगे। अगर बेसन की क्वांटिटी एकदम परफेक्ट है तो एकदम बढ़िया आपका कोफ्ता बनके तैयार होगा। देखिए थोड़ा भी हाथों में नहीं चिपक रहा है, अगर चिपकेगा तो थोड़ा सा बेसन जरूर मिला लीजिए। तो ये देखिए हमारे सारे कोफ्ते बन गए। अब चलिए अब हम इसको तल लेंगे। हमने तेल को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। ये हमारा रिफाइन ऑयल है। तेल गर्म हो चुका है, 3-4 मिनट के लिए हमने गर्म कर दिया था। और अब हम एक एक करके कोफ्ते इसमें डालते जाएंगे गरम तेल में। देखिए सारा डाल लेंगे और थोड़ा सा सिकने देंगे। उसके बाद हम इसको चम्मच से पलट लेंगे दूसरी तरफ। सारा हम ऐसे ही अलटते पलटते हुए अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको तल लेंगे बढ़िया से। और इसको हम मीडियम आंच पे तलेंगे। मीडियम आंच पे तलने में आपका 6 से 7 मिनट लग जाएगा कोफ्ते को। ये देखिए हमारे कोफ्ते तल चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे। देखिए अच्छा कलर आ चुका है। और ऐसे ही हम सारा कोफ्ते तल के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा कोफ्ता क्या बेहतरीन बढ़िया दिख रहा है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम ग्रेवी बनाएंगे इसका। अब हम कढ़ाई से तेल को निकाल लेंगे और उसमें 1-2 चम्मच थोड़ा सा बचा है तेल, 1-2 चम्मच के करीब। और हम ग्रेवी को सरसों तेल में बनाएंगे। तो 2-3 चम्मच हम इसमें सरसों तेल डालेंगे। थोड़ा सा गर्म होने के बाद हम डालेंगे 1 चम्मच पंचफोरन, और दो से तीन हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और जावित्री डालेंगे और तीन चार लौंग डाल देंगे, चार पाँच। एक इंच अदरक है, इसको हमने घिस लिया डाल देंगे और एक चम्मच लहसुन, इसको चला लेंगे। और उसके बाद हम डालेंगे तीन से चार हरी मिर्च, इसको हमने दो दो टुकड़ा कर लिया है और इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद हम डालेंगे इसमें दो मीडियम साइज का प्याज बारीक कटा हुआ और डाल के इसको भी हम चला लेंगे और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम भून लेंगे। और ये देखिए करीब तीन चार मिनट भूनते हुए हो गए। अब हम इसमें तीन टमाटर डालेंगे, पिसा हुआ डाल देंगे और डाल के इसको भी मिला लेंगे। और अब टमाटर गया तो अब हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक डाल के मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। एक बड़े चम्मच Dhaniya Powder डालेंगे और आधा चम्मच Jeera Powder और वन फोर्थ चम्मच Kali Mirch Powder, Haldi Powder आधा चम्मच डालेंगे और आधा चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे और आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे और इन सबको मिक्स कर लेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इन सबको चलाते हुए दो मिनट के लिए हम भून लेंगे। दो मिनट हमारे हो चुके हैं। एक बड़े चम्मच हम इसमें डालेंगे बेसन। ये रेस्टोरेंट वाले जो होते हैं वो यही काम करते हैं, ग्रेवी में बेसन डालते हैं तो उन लोगों का ग्रेवी गाढ़ी गाढ़ी अच्छी होती है। इसको डाल देंगे और चलाते हुए हम और इन सबको मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें दो चम्मच घर की फ्रेश मलाई डाल देंगे, ताज़ा मलाई दो चम्मच डाल देंगे और डाल के इसको भी हम चला लेंगे, बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और इसको हम तेल छोड़ने तक पकाएंगे। ये देखिए दो मिनट हो गए और तेल बढ़िया से छोड़ चुका है। और अब हम इसमें पानी डाल देंगे, ये एक कप डालेंगे और मिक्स करेंगे इसको। उसके बाद फिर एक कप डालेंगे। इसमें हम अभी ढाई कप पानी डाल रहे हैं। इसमें हम आधा कप और पानी डाल देंगे, क्योंकि जब कोफ्ता डालिए तो कोफ्ता अपने अंदर ग्रेवी को सोखता है तो पानी कम पड़ जाता है। इसको हम अब हम ढक के पकाएंगे, इसमें अच्छे से बॉयल आने देंगे। ये देखिए ग्रेवी में उबाल आ चुका है और एक एक करके इसमें कोफ्ते डालते जाएंगे। सारे कोफ्ते डाल देंगे और इसको चला देंगे और चलाने के बाद फिर हम ढक देंगे इसको। पाँच छः मिनट पका लेंगे और बीच बीच में एक दो बार हम चला लेंगे इसको। ये देखिए पाँच से छः मिनट हो गए, ढक्कन हटाएंगे और चलाएंगे इसको। और उसके बाद हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे लास्ट में क्रश करके और थोड़ा सा इस पे हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डाल के हम इसको मिला देंगे और उसके बाद हम आखिरी में इसमें हम एक चम्मच के करीब हम इसमें डाल देंगे मक्खन यानी बटर। और बटर डालिए तो और भी टेस्ट बढ़ जाएगा इसका। और ये देखिए पहले से थोड़ा ग्रेवी गाढ़ा हुआ है और थोड़ी देर बाद और भी गाढ़ा होगा, क्योंकि जैसे जैसे ठंडा होता है वैसे वैसे ये गाढ़ा होता जाता है।
और इसको ढक देंगे और गैस को हम बंद कर देंगे। और चलिए अब हम सब्जी को सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए हमारे palak paneer ke kofte तैयार है, बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी। इसको आप रोटी, पराठा, चावल के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है। और palak paneer है तो स्वाद के साथ सेहत भी है, तो आप भी इसे ट्राई करें और हमें कमेंट में बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अच्छा खाएं, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. और हाँ, like, share, subscribe and follow करना बिल्कुल ना भूलें।